नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। एक बहुत ही बेहतरीन वीडियोस के जरिए दोस्तों मैं समझाने वाला हूं कि अगर आप अपने लिए घर बनवा रहे हैं, क्योंकि बहुत जगह ऐसा गलती होता है और गलती के कारण हादसे भी होते हैं, लेकिन दोस्तों लोगों के बीच जानकारी नहीं होने के कारण दोस्तों वही गलती बार-बार रिपीट होती है। तो दोस्तों मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप एक सेप्टिक टैंक का निर्माण करवा रहे हैं और आपने जो घर के लिए प्लानिंग बना रखी है दोस्तों, उसके अकॉर्डिंग आपका जो फुटिंग है, आपका जो कॉलम है दोस्तों, वो सेप्टिक टैंक के किसी भी भाग में आ सकता है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे एक सेप्टिक टैंक बनाया जा रहा है, पूरे चार कॉलम दोस्तों चारों कॉर्नर पे आप देख रहे हैं जो घर के लिए कॉलम है। सेप्टिक टैंक के लिए किसी भी कॉर्नर पे कॉलम वगैरह देने की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन दोस्तों अगर आपका घर का कॉलम दोस्तों सेप्टिक टैंक में आ जाता है तो उस स्थिति में क्या करना है, आप देख सकते हैं दोस्तों कि कॉलम को मजबूती देने के लिए हम तरह-तरह के उपाय करते हैं। लेकिन दोस्तों जो सेप्टिक टैंक में कॉलम आता है तो दो तीन तरह के प्रॉब्लम्स आते हैं। प्रॉब्लम्स क्या आता है? पहला प्रॉब्लम दोस्तों कि कॉलम को अच्छे तरीके से हमें वाटर प्रूफिंग करना पड़ता है, क्योंकि अगर सरिया तक दोस्तों पानी पहुंच गया सेप्टिक टैंक में, जाहिर सी बात है दोस्तों स्लज के साथ साथ पानी भी रहता है। पानी अगर हमारे सरिया के तक पहुंच गया दोस्तों तो फिर वो सरिया को धीरे धीरे जंग लगा देगा। रस्टिंग होने के बाद में दोस्तों कोरोजन होगी और उसके बाद सरिया का स्ट्रेंथ चला जाएगा। आप भी जानते हैं दोस्तों कि हमारे घर का जो सारा का सारा लोड होता है बीम के जरिए दोस्तों ट्रांसफर होकर के कॉलम के फुटिंग तक ही जाता है। दोस्तों वाटर प्रूफिंग से भी पहले जो काम करना चाहिए वो ये करना चाहिए दोस्तों कि हमारा जो फुटिंग है, बहुत से लोग क्या करते हैं कि अगर मान लीजिए कॉलम जो है वो प्रॉपर जो है वो सेप्टिक टैंक के अंदर आ गया फिर तो वो नीचे से देते हैं। अगर सेप्टिक टैंक के जस्ट बगल में हमारा फुटिंग आ गया दोस्तों तो लोग क्या करते हैं कि ऊपर से ही दोस्तों जिस तरह से चार फीट हम गड्ढा करके फुटिंग डाल रहे होते हैं उसी डेप्थ में दोस्तों, उसी गहराई में क्या करते हैं कॉलम की कास्टिंग कर देते हैं। ऐसा बिल्कुल भी आपको नहीं करना है, बल्कि आपके सेप्टिक टैंक के आसपास जितने भी कॉलम आ रहे हैं दोस्तों, आपको लग रहा है कि अगर लोड पड़ने से दोस्तों ये कॉलम जो है वो सेप्टिक टैंक पे अफेक्ट डालेगा, तो क्या करना होगा दोस्तों कि आपको पहले से ही सेप्टिक टैंक का जो बेस होता है दोस्तों, जहां हम पीसीसी करते हैं, उसी पीसीसी बेड पे दोस्तों आपको क्या करना है कि कॉलम का फुटिंग डालना है। इससे आपका जो कॉलम का बेस है दोस्तों वो बिल्कुल मजबूती से पकड़े रहेगा और साथ ही साथ दोस्तों कॉलम धंसने या फिर सेटल डाउन का खतरा नहीं होगा। तो ये सब कुछ चीज़ें हैं दोस्तों जो आपको हमेशा अपने घर बनवाते समय ध्यान में रखना चाहिए। फिर मिलते हैं ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। धन्यवाद दोस्तों।